हाय गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार recipe. ये recipe आप लोग ट्राई करना, देखना बच्चे बड़े सब इसे बहुत पसंद से खाएंगे। I hope ये recipe आप लोग को पसंद आए। तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना। अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कर देना। तो मैं यहाँ बनाने वाली हूँ Leftover Briyani से cheesy ball. यहाँ मैंने Leftover Briyani लिया है। अगर आपके पास बिरयानी ना हो तो आप leftover rice से भी ये recipe बना सकते हैं। एकदम सिंपल बताऊंगी। ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने बिरयानी को मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद मैं एक बाउल में इसे निकाल लूँगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी chili flax, oregano, cornflour और ये ब्रेड क्रम। इन सबको ऐड करने के बाद मैं बहुत ही अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लूँगी हाथों की मदद से। और हाँ, आप लोग याद रखें मैं इसमें Salt ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि बिरयानी में ऑलरेडी Salt रहता है। अगर आप लोग Leftover rice से बनाएं तो उसमें आपको Salt ऐड करना है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। उसके बाद मैंने यहाँ cheese स्लाइस ले लिया है। इस तरीके से मैं इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। यहाँ मैंने जो बिरयानी का बैटर रेडी करके रखा था उसका मैं एक एक करके बॉल रेडी कर लूँगी और उसके अंदर cheese फिल कर दूँगी। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ इसे रेडी कर दिया है। ये देखिए इस तरीके से हमें करना है। इसी तरीके से मैं सारे बॉल को अच्छे से रेडी कर लूँगी। मेरी ये recipe आप लोग ट्राई करना, देखना सबको बहुत पसंद आएंगे। अगर आप लोग ने ये recipe ट्राई किया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने यहाँ बॉल रेडी कर लिया है। इसी तरीके से मैं सारे बॉल को अच्छे से रेडी कर लूँगी। यहाँ मेरा सारा बॉल अच्छे से रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ एक स्लरी रेडी कर लूँगी। स्लरी के लिए मैंने लिया है मैदा और Cornflour. इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके बिल्कुल अच्छे तरीके से इसका स्लरी रेडी कर लूँगी। और इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा Salt. ज़्यादा Salt हमें ऐड नहीं करना है, मैं एकदम थोड़ा सा Salt ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने स्लरी और बॉल दोनों रेडी कर लिया है। एक एक करके बॉल को मैं स्लरी के अंदर ऐड करूँगी और यहाँ मैंने ब्रेड क्रम लिया है और ब्रेड क्रम में इसे डीप कर लूँगी। इसी तरीके से मैं सारे बॉल को रेडी कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इसे पंद्रह मिनट तक फ्रीज़र में रख दूँगी। पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसे निकाल लिया था। ये देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से ये फ्रीज़र में सेट हो जाते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ Oil बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म कर लिया था। एक एक करके मैं सारे बॉल को ऐड कर दूंगी और चम्मच की मदद से मैं इसके ऊपर हल्के हल्के हाथों से Oil दे दूंगी। ये देखिए इस तरीके से अल्टी पल्टी करके हमें इसे स्लो फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ हमारा cheesy ball रेडी हो चुका है। इसे आप बोल ही नहीं सकते हैं कि ये Leftover Briyani से रेडी हुआ है। मेरी ये recipe आप लोग ट्राई करना, देखना सबको बहुत पसंद आएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब। Okay bye.